हेलो गाइच वेलकम बैक टू बैक माई एटो चैनल टॉप टेन क्लासिस मैं अनिकेत पाठक आप सभी का स्वागत करता हूँ और जैसा की ठीक्स के क्रेस को स्टार्ट हो गया है और पहले क्लास में हम लोगों ने हर एक चैप्टर से रिलेटेट कितने नंबर मिलते हैं कितने के बारे में बता दिये थे और इसके पहले लैख्षर में हमने बिद्धुत आवेश के बारे में पढ़ लिये थे आज हम लोग जो है बिद्धुत आवेश से आगे जो उस अगली heading के बारे में देन करेंगे जिस heading का नाम होता है आवेशन की प्रक्रिया यानि किसी भी चालक पर आवेश कैसे उत्पन किया जाता है या किसी भी पदार्थ पर आवेश को उत्पन करने की विधी क्या होती है वो हम लोग जात करेंगे तो हमारा आज का topic है आवेशन की प्रक्रिया आवेशन की प्रक्रिया सबसे पहले हम जानते हैं कि यहां जानने का ये प्रयास करते हैं कि आवेशन क्या होता है तो ध्यान से समझेगा वजिया आवेशन क्या होता है कि जैसे किसी भी पदार्थ पर आवेश उत्पन करना ही आवेशन कहलाता है जैसे हमने कहा कि ये कोई हमने पदार्थ ले लिया और इस पदार्थ पर अगर आवेश उत्पन कर दिया जाए आवेश उत्पन करने की जो प् आवेशन होता है किसी चालक पर आवेश उत्पन करना ही आवेशन कहला था आवेशन की प्रिक्रिया तीन प्रकार से की जाती है सबसे पहली प्रिक्रिया होती है चालन विधी क्या होती है चालन विधी यानि हम किसी भी चालक पर किसी भी पदार्थ पर आवेश उत्पन करने क तीन विधियां है सबसे पहली विधी होती है चालन विधी और दूसरी क्या होती है दूसरी होती है प्रेरण विधी कौन सी विधी होती है प्रेरण विधी और तीसरी होती है घरसन विधी कौन सी विधी होती है घरसन विधी हमने क्या आपको बताया कि किसी भी पदार्थ पर और किसी भी चालक पर आवेश उत्पन करने की तीन विधियां हैं सबसे पहली विधी चालन विधी दूसरी विधी होती है प्रेनन विधी तिसरी होती है घरसन विधी आईए हम लोग जानते हैं कि चालन विधी क्या होती है और चालन विधी के दौरान किसी भी चालक पर किसी किसी धनावेशित वस्त को किसी धनावेशित चालक को किसी ऐसे चालक के पास रख देते हैं जिसके पास आवेश नहीं रहते हैं अर्थात वो उदासीन रहता है कैसे हमने कहा कि किसी भी ये माल लेते हैं किसी आवेसित चालक को किसी उदासीन चालक के पास किसी उदासीन चालक के पास रख दिया जाए ये माल लेते हैं और ये आपका क्या है अनावेसित ख्यान समझेगा जब किसी आवेसित चालक को अनावेसित चालक के पास रख दिये जाते हैं तो इसकी जो प्रकित होती है इसे धनात्मक आवेसर conqueror यह धनातमत आवेस इस चालक पर आ जाते हैं इस अनावेशी पदार्थर आ जाते हैं तो इस प्रिकार की प्र notably आवेश उतपन्द करने की चलन प्रिक्रिया कालाती है जैसे एकkeysामपल हम लोग और समझते हैं जैसे हमने क्या कहा कि हम कोई पदार्थ लेते हैं क्या करते हैं कोई एक पदार्थ लेते हैं जिस पे हमने कह दिया कि यह कोई ऐसा पदार्थ है जिस पे क्या था धनावेस थे यह क्या थे पुन रूप से धनावेस थे अब इसके संपर्क में हम लोगों ने क्या रख दिया इसके संपर्क में एक क्या रग दिए अना वेसित पदार्थ हो गए जब हम किसी आवेसित पदार्थ को अना वेसित पदार्थ के संपर्ख में लाते हैं इस आवेशित पदार्थ का जो भी प्रकित है इस अनावेशित पदार्थ पर आ जाते हैं यही प्रक्रिया आवेशन की चालन प्रक्रिया कहलाती है तो हम लिख सकते हैं कि जब किसी क्या लिखेंगे आवेशन चालन प्रक्रिया क्या होती है जब इस प्रकार की विधी में किसी आवेशित वस्तु को किसी आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के संपर्ख में रखकर के संपर्ख में रखकर रखकर आवेश प्रक्रिया जाता है कि आवेश उद्पन किया जाता है कि चालन भी का लाती है अब हम लोग चर्चा करते हैं दूसरी विधी दूसरी विधी कौन सी विधी होती है प्रेरण विधी कौन सी विधी होती है प्रेरण विधी इसमें क्या होता है आईए हम लोग एक चित्र के माध्यम से एक उधारन के माध्यम से प्रेरणी विधी के बारे में जानते हैं हम लोग क्या करते हैं एक उधासीन चालक ले लेते हैं क्या ले लेते हैं एक उदासीन चालक ले लेते हैं माल लिजेगा ये कोई उदासीन चालक हो गए A और A कोई एक उदासीन चालक और हो गए B हो ठीक ये कोई A हो गए ये क्या हो गए कोई B हो गए अब जब हम लोग जो है किसी आवेसित चालक को किसी आवेसित चालक को उदास चालक के संपर्क में रखते हैं जा उदासीन चालक से असवर्स कर आते हैं अब दिखिए का क्या होता है कि यह क्या है आपका अवेसी चालक कि या यह इंप स्वर जालक में संख्या एक्वल है तब ये भी उदासीन हो गए ये भी उदासीन हो गए तो हम क्या करते हैं कि जब किसी आवेसित चालक को किसी अनावेसित चालक के संपर्थ में लाया जाता है तो इस पदार्थ पे इस आवेस के विपरीत आवेस उत्पन हो जाते हैं जैसे अगर ये धनावेसित है तो इसके इस सीरे पर कोण सा आवेस उत्पन हो जाएगा, रिड़ आवेस उत्पन हो जाएगा, इसके सीरे पर रिड़ आवेस और इसके सीरे पर क्या उत्पन हो जाएगा, धन आविस उत्पन हो जाते है क्या हमने बताया कि इस प्रकार के विधी में आवेसित चालक को किसी अनावेसित यानि उदासीन चालक के संपर्क में लाया जाता है तो उदासीन चालक के सिरो पर विपरीत चार्ज प्राप्त हो जाते हैं विपरीत प्रकित के आवेस उत्पन ह हो जाते हैं तो यह विधिया कौन सी विधिया कालाती है प्रेरण विधि कालाती है अगर आपको यह उधारण अगले उधारण समझाते हैं अगला क्या लेते हैं जैसे हमने कह दिया कि कोई यहां पर आवेसित प्रकार उदासीन चालक पर आवेस उद्पन करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है क्या कहलाती है या आपकी प्रेरण विधी कहलाती है या ये विधी कौन सी विधी कहलाती है प्रेरण विधी कहलाती है चले अब हम लोग कौन सी विधी जानते है घरसन विधी कौन सी विधी घरसन विधी तीसरी विधी होती है घरसन विधी गर्षन विधी क्या होती है इस विधी के अंतरगत किनी भी जिन दोनों वस्तूओं पे आवेस आवेस उत्पन करना होगा कि जैसे अगर हमको इस वस्तूओं पे आवेस उत्पन करना है तो इस विधी के दौरान इन दोनों वस्तूओं को आवेस उत्पन किया जाता है अब कहोगे आवेश कैसे उत्पन होते हैं तो इन दोनों पदार्थों में जिन दोनों पदार्थों को आपस में रगरते हैं तो किसी भी एक पदार्थ का इलेक्टरान दूसरे पदार्थ पे अस्तांतरण हो जाता है देखिए आईए जैसे हम लोगों ने देखा हमने कहा भई कि एक कोई पदार्थ ले लेते हैं इन पदार्थों में इलेक्टरानों की संख्या साथ थी और प्रोटानों की संख्या भी साथ थी यानि साथ इलेक्टरान और साथ प्रोटान थे और एक कोई दूसरा पदार्थ ल प्रकार के विधी में जिन वस्तूओं पर आवेश उत्पन करना रहता है उन दोनों वस्तूओं को आपस में हम लोग क्या करते हैं रगड़ते चलते हैं अब अगले टॉपिक के बारे में अगले हेडिंग के बारे में बढ़ते हैं अगली हेडिंग है आपका कुलाम का नियम चले अब हम लोग जो है इसी करम में अगली हेडिंग है कुलाम का नियम कुलाम का नियम कुलाम का नियम अब कुलाम का नियम क्या होता है कुलाम का नियम जो है आपने कच्छा 11 में जो है न्यूटन के या गुर्तवा करसन का सारुत्रिक नियम आप लोगों ने पढ़ा होगा उसी नियम से मिलता जुलता होता है गुर्तवा करसन का सारुत्रिक निय सिल्चरम को भी बताते हैं सब्सेपहले गुरुत्वा करणे सद से का नियम आपके क्या पढ़ा tract कि अज़ंडने कि ब्रम्हान जिनके कि द्रभिमानमालेते हैं यमोन और क्या था मैं विशकी दूड़ी और भी ब्रहती ब्रहमान में सित्कनी दोपिंडों के बीच लगने वाल जो भल उप फस्ट लगने वाला जिऊ एन वाला जो आकरसनभल फ उन्होंने बता उन्होंने क्या बता है कि न लगने वाला बल हैं इन दोनों दरबिमानों के गुरंफल जो एकह होता है इन दोनों पिंडों के दरबिमानों के गुरंफल के अनकुमान उपाती होता यह अर्था बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है वित्कमान उपाती होता है अर्था एक प्रपोर्शनल क्या होता है वन अपान और समीकरण नंबर क्या बना लिए दो बना लिए अगर हम लोग समीकरण एक और दो को मिलाते हैं समीकरण एक और दो की तुल्ला करते हैं हम इस प्रोपोर्शनल को हटाते हैं एक नियतांग लगाते हैं जी यमोण यम्तू अपान क्या होता है आज जहां जी क्या होता है गृत्वा करसर नियतांग होता है और इस जी का अमान होता है 6.67 बुड़े 10 घाते माइनस 11 होता है तो इसे के नियम को कॉपी किया गया कुलाम के बताया है कि केवल आपके हाँ दो पिंड ले जाते हैं कोई भी दो पिंड हो और हमारे हाँ क्या होता है कि कोई दो बिंद रूपी आवेस होने चाहिए क्या होने चाहिए बिंद रूपी आवेस आईए हम लोग समझते हैं कि बिंद रूपी आवेस क्या होता है सब से पहले तो आपके आवेस बिंद रूपी आवेस का लाते हैं जैसे हमने कहा कि ये वाला डॉट ये वाला डॉट ऐसे समझेगा जरसा अगर ये कोई बिंद है और ये दो बिंद है अगर हमने इनके बीच की दूरी इन दोनों गोलों की तुलना में बीच की दूरी कम है तो यह आपके बिंदू आवेस नहीं होंगे भलकि अगर हम यही कह दें कि यह कोई बिंदू है और यह इनके बीच की दूरी यहाँ बीच की दूरी इन आवेसों की तुलणा में अधिक है इसलिए यह दोनों आपके क्या कलाएंगे बिंद रुपी आवेश कहला यहां हमको ये बात clear गो जाना चाहिए कि बिंद रुपी आवेश क्या होते है आवेशों के तुल्ना में आवेशों के मध की दूरी अधिक होगी तो आवेश के बिंद रुपी होगी कुलाम ने क्या बताया किनी दो बिंदु आवेस तो बिंदु आवेस एक Q1 हो गया एक क्या हो गया Q2 हो गया एक Q1 हो गया एक क्या हो गया Q2 हो गया किनी दो बिंदु आवेस तथा इनके बीच की दूरी जो है क्योंकि आवेस जो होते हैं दो प्रिकार के होते हैं तो आकरशन भी बल लग सकता है और प्रतिकरशन बल भी लग सकता है तो उन्होंने क्या बताया किनी दो आवेसों के बीच लगनी वाला बैदुत बल आवेसों के गुड़न फल के अनकुर्मान उपाती होता है अर्थात F proportional क्या होता है Q1 and Q2 होते हैं क्या बताया गया भी एक कुलाम ने क्या बताया इन दोनों आवेसों के बीच लगने वाला बल F इन दोनों आवेसों के परिमारों के गुलन फलके अनुकमान उपाती होता है समीकर नंबर 1 तथा क्या बताया तथा इनके बीच की दूरी के वर्ग के बेतकुमान उपाती होता है अर्थात F proportional क्या हो गए एक बटे आज इसके आज समीकर नंबर क्या हो गया दो हो गए अब समीकर एक और दो से क्या कहा जा सकता है की F proportional Q1, Q2 अपान क्या हो गाher इस proportional को हटाते हैं एक नियतांक लगाते हैं एक नियतांक अनकमाण उपाती नियतांक केका उप्योग कर लेते हैं के Q1, Q2 अपान क्या हो गाher R.S.क.यार एक कुलांके नियम को ये भी कहा जा सकता है जहां K एक अनकमान उपाती नियतांग है जिसका मान क्या होता है वन बटे फोर उपाई एफसालेड नाट इस K का मान है Q1, Q2, अपान क्या होता है अगर हम लोग यहां से चाहे हैं तो K का भी मान निकाल सकते हैं और एफसालेड नाट आपका क्या है यहां एफसालेड नाट आपके निर्वात की बिद्दूत सिलता होती है तो चलिए हम लोग जो है यहां के बराबर क्या है वन बटे फोर उपाई एफसालेड नाट है जिसका गरती मान होता है नो गुड़े दस गाते नो और एफसालेड नाट क्या है निर्वात की बिद्दूत सिलता है और एफसालेड नाट का मान क्या होता है आठ दस मलो आठ पाँच गुड़े दस गाते माइनस बार नियूटन मीटर इसका प्रतिकुलाम होते है अब बात आती है कभी कभी यहां से प्रस्न बन जाते है एक एक नंबर के प्रस्न बनते है एफसालेड नाट का मातरक क्या होता है एफसालेड नाट का वीमा क्या होता है एफसालेड नाट का मान कैसे निकालते है तो सब का मान हम लोग सब का मान सब का मातरक और सब का वीमा निकाल लेंगे एक बार हम आपको कुलाम के नियम को और बता देते हैं किनी दोबिंद वावेसो के बीच लगने वाला बैदुत बल जिनको लिखना हो वो लिख सकते हैं उन दोनों वावेसो के गुढणफल के अनकुमान उपाती तथा बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है वित्कमान उपाती होता है यह बराबर क्या हो गए 1 बटे 4 pi epsilon 0 Q1 Q2 अपान कितना होता है अब हम क्या करते है कि इनका cross multiply करते है तो cross multiply करेंगे F गुडे 4 pi epsilon 0 into क्या हो गए R square बराबर क्या हो गए Q1 Q2 Q1 Q2 Q1 into Q2 हो गए अब हम क्या करते है Epsilon 0 का मांद चाहिए तो सब को इधर भैदेंगे सब को इधर देंगे अब हम लोग क्या करते है Q1 into Q2 कर दिये अब यहां समको Epsilon 0 का मातरक चाहिए तो Epsilon 0 का मातरक क्या हो जाएगा कि Epsilon 0 बराबर Q1 Q2 हो गए अपान क्या हो गए यफ into क्या हो जाएगा R square जहां 4 pi का कोई मातरक नहीं होगा तो Q1 का मातरक क्या होता है कुलाम इसका भी कुलाम Newton meter इसका Epsilon 0 का मातरक होता है अगर इससे पीछले वाले में हमने जो Epsilon 0 का मातरक निकाला था वो हो सकता है जरा सा गलती हो गई होगी Newton meter इसका अपरत कुलाम इसका लिखा गया होगा उसको ध्यान दीजेगा कुलाम इसका अपरती Newton meter इसका होते है यह आपके मान हो गए अगर आपको Epsilon 0 का गरती मान निकालना है तो हम यहाँ सब के मान रख सकते हैं वो भी निकाले जा सकते हैं आईए दिखते हैं आपने क्या पढ़ा F बराबर 1 बटे 4 पाई Epsilon 0 अब यह किसका मान होता है यहाँ K बराबर आपने पढ़ा 1 बटे 4 पाई Epsilon 0 इस K का मान क्या होता है 9 गुडे 10 गाते 9 यह 1 बटे 4 गुडे पाई का मान 3 दस मलो 1 चार गुडे Epsilon 0 अब आप क्या करोगे Epsilon 0 का मान चाहिए तो बीच में बराबर थे तो क्रास मल्टीप्लाई करोगे तो 9 गुडे 10 गाते 9 गुडे 4 गुडे 3 दस मलो 1 चार गुडे Epsilon 0 बराबर 1 हो गए अब Epsilon 0 के मान चेट इन सब को इधर भी दीजेगा 1 बटे क्या आजाएगा 9 गुडे 10 गाते 9 गुडे 4 गुडे 3 दस मलो 1 चार ठीक यह हो गए Epsilon 0 अब इन सब को आप हल करोगे तो हल करने के बाद 8 दस मलो 8 पांच गुडे 10 गाते 12 माइनस 12 कुलाम इसका प्रति न्यूटन मेटर इसकार आजाएंगे Epsilon 0 का मान चले अब आप लोगों ने खुलाम के नियम पढ़ लिए खुलाम के नियम क्या आए या बराबर 1 बटे 4 पाई Epsilon 0 के 1 के 2 अपान आरिस क्यार आए अब हम लोग इस पे आधार पर इसी आधार पर बोड़ के पेपर में पूछे गए कुछ नियमेरकल है उनको साल्व कर लेते हैं सबसे पहला नियमेरकल है 2 बिंदूवत आवेस 2 बिंदूवत आवेस प्लस 2 कुलाम तथा 6 कुलाम है क्या हमने कहा भी कि 2 बिंदूवत आवेस 2 बिंदूवत आवेस प्लस 2 कुलाम तथा एक दूसरे से चार सिंटीमीटर की दूरी पर है तो उनके मध्य लगने वाले बिद्दुत बल की गड़ना किजे बिद्दुत बल की गड़ना किजे चली आईए हम लोग कलाम के नियम का उपयोग करते हैं यहां दिखिएगा कि Q1 एक्वल टू कितना दिया गया 2 कुलाम और Q2 एक्वल टू कितना दिया गया 6 कुलाम और बीच की दूरी R एक्वल टू कितना है 4 सिंटीमीटर तो सिंटीमीटर को सबसे पहले हम लोग बदल देंगे मीटर में तो 10 गाते मानिस 2 से मल्टिप्लाई कर द कि 2 गाहिक होता है 0ไ want आपने रखा चार गुड़े दस गाति माईश दो का स्कार कर दोपर नाओ गुड़े कितना दो गुड़े चार अब चार गुड़ा दो बार करोंगे 4 छबड़ फिर 10 भाते माइनस 2 तो 2 दूनी कितने हो गए 4 हो गए ठीक अब क्या करते हैं भी हम 2 एक के 2 8 दूनी 16 आ गए फिर भी है 4 दूनी 8 तीन दूनी 6 आ गए तो उपर कितने बचे 9 3 27 और नीचे क्या बचा है 4 बचा है और ये 10 भाते माइनस 4 उपर जाएंगे तो ये प्लस 4 हो जाएंगे तो 9 और 4 कितने हो गए भी है 10 घाते 13 भाग दीजिएगा तो 4 छंगे 24 बचे कितने 3 फिर उसके बाद 0 तारे 10 लगा के तो 4 छंगे 24 यानि 6 दसमलो उच्छ गुड़े 10 घाते 13 न्यूटन का बल लगे गा ये है इस प्याधार पर नहीं में टिक अब हम लोग इसी क्रम में आपकी अगली हिडिंग आती है सतत आवेश वितरड क्या होता है उसके बारे हम лोग अधियन करते हैं बस प्यारे बच्चो आज की वीडियो को हम लोग यहीं पर खतम करते हैं अगर बीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजेगा अगर हमारे चैनल पर नए आये होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा अब मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में ठैंक यू जैहिंद